नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal Patel और आज हम देखेंगे इलेवेंथ अप्रैल रविवार के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्जाम के लिए काम की चीज़ें क्या लगी। आज ये सिक्सटीन यानी सोलह पेज का अखबार तो आया, लेकिन काम की तो छः खबरें भी नहीं है। खैर अब मजबूरी है तो वीडियो बनाना पड़ता है। पेज वन, बंगाल चुनाव में हिंसा की ball by ball commentary, corona के बढ़ते केस, अमेरिकी नेवी का जहाज भारत की सीमा में, ये सब मुद्दे इसमें जो काम की चीज़ें थी हम पहले देख चुके हैं। अब तो बॉल बाय बॉल कमेंट्री जारी है। खैर अभी वैसे एग्जाम के लिए बहुत काम की चीज़ें कम हैं, तो वीडियो लेंथ बढ़ाने के लिए एक Case Study बनाते हैं for UPSC mains general studies paper for ethics. एक इंजेक्शन है Remdesivir, ये Antiviral injection उन Corona मरीजों को दिया जाता है जिनकी हालत बहुत ही नाजुक है, ICU में है, ऑक्सीजन सिलेंडर पे है, तो देना चाहिए। सामान्य पेशेंट है, सामान्य टाइप का उसके सिम्टम है, घर पे home isolation में, तो उसको ये देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी गुजरात में अचानक से इसकी shortage हो गई है। उसके अलग-अलग कारण क्या है। पहला कारण, ये एक एक इंजेक्शन करीब नौ सौ रुपये का आता है, तो हॉस्पिटल माफिया ना भी ज़रूरत हो तो अननेसेसरीली prescribe करते हैं। दूसरा, आजकल ये व्हाट्सएप, सोशल मीडिया, यूट्यूब के चलते सब पेशेंट खुद ही एक्सपर्ट doctor बन गए हैं कि हमको ज़रूरत हो कि नहीं हो ये Remdesivir इंजेक्शन दो, क्योंकि ऐसा वो farzi youtuber ने कहा, जो इसकी अभी एम बी बी एस की पढ़ाई तो ख़त्म नहीं हुई, लेकिन कॉलेज से भी अपने वो सब व्लॉगर टाइप के वीडियो बनाते रहता है। और ऐसे पेशेंट को अगर doctor ये इंजेक्शन prescribe ना करे तो उसके सब relatives हंगामा करते हैं। ये तो सब एक एंगल चलते रहा। सामने असल में ये epidemic act, disaster management act वगैरह के पावर यूज़ करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नोटिफाई किया है कि सिर्फ गवर्नमेंट ही ये Remdesivir इंजेक्शन सब फार्मास्यूटिकल कंपनियों से खरीदेगी और अलग-अलग हॉस्पिटल्स में उसको डिस्ट्रीब्यूट करेगी। तो पैरेलल कोई स्ट्रीम ऐसी नहीं चलती कि प्राइवेट केमिस्ट से आप जाके खरीद सकें। लेकिन फिर भी पता चला कि एक तरफ गुजरात राज्य सरकार कह रही है कि स्टॉक बहुत कम है या ख़त्म होने को आया, और सेपरेटली रूलिंग पार्टी की ऑफिस में उनके स्टेट प्रेसिडेंट अनाउंस करते हैं कि हम आपको पाँच हज़ार इंजेक्शन के शॉट्स देंगे, आप अपना आधार कार्ड लेके आ जाइए। और ऐसे जो जो लोग आते हैं फिर उनके साथ फ़ोटो खिंचवा के रूलिंग पार्टी के सोशल मीडिया अकाउंट में उसको पब्लिश किया जाता है कि देखिए कैसे मसीहा वाला काम हो रहा है। जिसके चलते ऑपोजिशन पार्टी नाराज़ है कि एक तरफ सरकार कह रही है कि सरकार ही हॉस्पिटल को दे सकती है, तो ये पैरेलली पॉलिटिकल पार्टी के ऑफिस में इंजेक्शन कैसे पहुंच गए और वो कैसे पाँच हज़ार इंजेक्शन घुमा रहे हैं वगैरह। और ये सब के चलते एक तरफ ऑपोजिशन पार्टी धरना प्रदर्शन कर रही है और पेशेंट और उनके रिलेटिव भी कि हमको इंजेक्शन चाहिए, हमको इंजेक्शन चाहिए, हमको इंजेक्शन दो, हमको इंजेक्शन दो। तो what is the way forward? Suppose you are the municipal commissioner, I A S officer of this Vadodara और सूरत म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन।
हाँ तो भाई क्या करना चाहिए? सबसे पहले रूलिंग पार्टी के दफ्तर पे रेड करके वो सारा इंजेक्शन का स्टॉक लेना चाहिए और फिर क्योंकि सिर्फ सरकार ही इसका डिस्ट्रीब्यूशन कर सके, कैसा करना चाहिए भाई? याद करो कुछ दिन पहले अमरेली डिस्ट्रिक्ट में क्या हुआ था वो एएसपी के साथ। तो खैर असल ज़िंदगी में करे नहीं करे, लेकिन इधर तो मेन्स Answer Writing में चिकनी चुपड़ी बातों में लिख सकते हैं, stop the political party from distributing injection from their party office, क्योंकि ये अनसेफ भी है, कोरोना गाइडलाइंस का वायोलेशन भी हो रहा है, तो वो सारा स्टॉक म्यूनिसिपल कमिश्नर ने अपने हाथ में लेना चाहिए और म्यूनिसिपल हॉस्पिटल के डॉक्टर्स को बोलना चाहिए कि ज़रूरत के हिसाब से अलग अलग private hospitals में इसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। दूसरा, ये जो एमबीबीएस की पढ़ाई करने वाले कुछ विद्यार्थी farzi youtuber बन चुके हैं और व्लॉगिंग के नाम पर सब वीडियो बनाते हैं, जबकि उन्होंने पूरा कोर्स खुद कंप्लीट नहीं किया, तो वो क्या प्रिस्क्राइब कर सकते हैं किसी को कुछ बातें। तो नेशनल मेडिकल कमीशन जो इनकी रेगुलेटरी संस्था है, उसको आपने लेटर लिखना चाहिए आईएएस ऑफिसर ने कि ऐसे सब farzi youtubers पर लगाम लगाई जाए, और साथ ही साथ दूसरे भी और कदम लेने चाहिए ताकि ये Remdesivir इंजेक्शन से ही ज़िंदा रह सकते हैं, वरना मर जाएंगे। ऐसा जो खौफ का माहौल है उसको कम करने के लिए सोशल मीडिया में, टेलीविज़न, न्यूज़ चैनल, रेडियो, क्या रेडियो तो लोग कम ही सुनते हैं, लेकिन इन सभी माध्यमों से लोगों को बताया जाए कि ये सिर्फ ऑक्सीजन पर ICU में हो ऐसे पेशेंट को देना है, आपके home isolation में इसकी ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट, हॉस्पिटल पे ज़्यादा पुलिस बल को तैनात किया जाए ताकि ये जो relatives धमाल करते हैं वो थोड़ी कम हो जाए। केंद्र सरकार को लेटर लिखा जाए कि हमें और स्टॉक चाहिए ये इंजेक्शन का, और साथ ही साथ क्या Remdesivir के अलावा कोई और भी इंजेक्शन से treatment हो सकती है, उसके हमको स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स गाइडलाइंस आप भिजवाइए। एम्स के कुछ डॉक्टरों का कहना है कि उसकी जगह एक दूसरा इंजेक्शन टोसिलिजुमाब भी ले सकते हैं, लेकिन उस पर विशेषज्ञों का एक मत नहीं है। Experts are not unanimous in their decision. तो खैर वो तो यूनियन मिनिस्ट्री और उसके सब एक्सपर्ट्स तय करें। एंड लास्टली, आपके सिटी में सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का एकदम सख्ती से अनुपालन हो ताकि कोरोना का प्रकोप कम हो, क्योंकि प्रकोप बढ़ता है तभी तो ये सब नए प्रॉब्लम्स शुरू होते हैं। अब ये Ethics और सोशल मीडिया वगैरह की बात की है तो मेंस पेपर फोर में सोचने का एक और भी विषय है, रोल ऑफ मीडिया। हमने कल देखा था कैसे ब्रिटेन के प्रिंस फिलिप, जो कि महारानी क्वीन एलिजाबेथ के पति थे, उनका देहांत हुआ, दुखद समाचार, और बीबीसी ने उसके चलते अपने बाकी सारे प्रोग्राम कैंसिल कर दिए और सिर्फ और सिर्फ चौबीस घंटे बस यही कि प्रिंस फिलिप कितने महान थे और कितना दुखद है। और उनकी ये अंतिम यात्रा में छोटे बेटे प्रिंस हैरी तो अमेरिका से आ रहा है, लेकिन छोटी बहू मेगन मार्केल वो शामिल नहीं होगी। और चौबीस घंटे इसकी इतनी फुटेज चली कि कई सारे ब्रिटिश नागरिकों ने बीबीसी को कंप्लेन लेटर लिखा कि इसको कम कीजिए और दूसरे भी समाचार दिखाइए। और ये कंप्लेन इतनी आने लगी कि बीबीसी ने अलग से एक वेब पेज बनाना पड़ा कि जिसको भी प्रिंस हैरी के twenty four by seven footage से तकलीफ है वो इधर जाके हमको कंप्लेन करो। भारत में भी हम पाते हैं कि कभी कोई फिल्म, क्रिकेट, पॉलिटिक्स का बड़ा आदमी उसका देहांत हो जाए तो हाँ उसकी श्रद्धांजलि, सम्मान, उसको याद किया जाए, लेकिन पूरा दिन रात उसी की फुटेज चलाते रहना, खास करके हिंदी टीवी चैनल मीडिया में आप पाएंगे, तो मीडिया अपनी जिम्मेदारी सही से नहीं निभा रहा। ऐसे जब मुद्दे लिखना शुरू करें तो शुरुआत तो बहुत आगे से होगी कि जहाँ पर आप बात करें कि डेवलपमेंट, पॉवर्टी वगैरह इशू और सामने too much coverage of this politics and religion and देशभक्ति, चीन वगैरह, पाकिस्तान वगैरह, और सामने दूसरे मुद्दों पर करके आप पूरा जवाब बनाएंगे। और फिर अगर अगर आपके पास वर्ड लिमिट बचती है तो फिर ये वाला कि कई बार मृत्यु हो जाती है किसी सेलिब्रिटी के और पूरा दिन वही चलाते हैं एंड सो फॉर्थ। इसके अलावा मीडिया अपनी सही से जिम्मेदारी नहीं निभाता, उसका एक और भी एंगल देखा जाए, फियर मॉन्गरिंग। मित्रों, एक ज़माने में large hadron collider god particle experiment चल रहा था, तब भी उसे हिंदी मीडिया वाले इतना ज़्यादा सेंसेशनलाइज करके क्या हो जाएगा धरती का अंत, क्या है ये गॉड पार्टिकल, इंसानियत हो जाएगी ख़त्म करके इतना फियर मॉन्गरिंग किया। एक आध इंसान ने आत्महत्या कर ली थी डर के कि पृथ्वी तबाह हो जाने वाली है। और Corona के शुरुआती महीनों में भी इतना ज़्यादा फियर मॉन्गरिंग किया कि Corona हो जाए तो आदमी मर ही जाता है, जिसके चलते कुछ लोगों ने सुसाइड अटैम्प्ट वगैरह भी किए। तो ये सब सोचने लिखने चिंता करने के मुद्दे फॉर mains ऐसे इवन इंटरव्यू। आगे बढ़ते हैं, पेज टू और थ्री पर ऐसे ही सब समाचार हैं। Remdesivir इंजेक्शन की controversy. Page four, government of Gujarat ने विधानसभा में ये कहा है कि पिछले तीन साल में तीन हज़ार से ज़्यादा बार फॉरेस्ट फायर हुआ, लेकिन एक भी पशु या पक्षी का मृत्यु नहीं हुआ है। मतलब सोचिए वो कितने इंटेलिजेंट पशु पक्षी हैं कि तीन हज़ार बार फॉरेस्ट फायर भी हो जाए लेकिन भाग जाते हैं तुरंत। पेज फाइव, वेस्ट बंगाल में बाइक चोरी करने वालों की एक गैंग थी जो बिहार में जाके बाइक चोरी करते थे। तो बिहार पुलिस ने वेस्ट बंगाल में जाके उन्हें पकड़ने का सोचा, लेकिन वेस्ट बंगाल स्टेट पुलिस ने उनको मदद नहीं भेजी कि अभी हम इलेक्शन ड्यूटी में व्यस्त हैं। तो बिहार पुलिसमैन खुद गए कुछ रेड करने और वहाँ पर अचानक भीड़ जमा हो गई और फिर उन्होंने ये बिहार के पुलिस ऑफिसर को पीट पीट कर मार दिया। दुखद समाचार, और ख़ासकर आप में से ऐसे लोग जो आईपीएस को फर्स्ट प्रेफरेंस देते हैं और अभी अभी UPSC इंटरव्यू आने वाला हो, तो आपने ये सब सोचना चाहिए कि this type of situation is present तो आप क्या करेंगे, उसको कैसे हैंडल करेंगे। और ये cooperative federalism, inter state coordination, police reform, ताकि ये बिहार में किसकी सरकार है, वेस्ट बंगाल में किसकी सरकार है, ये सब भूल के आपस में सौहार्द से पुलिस बल काम करे, उसके लिए और क्या-क्या किया जा सकता है वगैरह मंथन करते रहिए। फिर ये केरला मिडल मेडिकल स्टूडेंट्स कुछ डांस कर रहे थे, ऐसा यूट्यूब वीडियो वायरल हुआ, उसमें लड़की हिंदू थी, लड़का मुस्लिम था, तो लव जिहाद होगा, ऐसी कुछ लोगों ने चिंता व्यक्त की और फिर बड़ी सी कंट्रोवर्सी हो गई। करके सब चल रहा है, लेकिन बहुत कुछ दिमाग खर्च करने का एग्जाम पॉइंट व्यू से फ़ायदा नहीं। आगे बढ़ो। पेज सिक्स Economy, सिविल एविएशन, नागरिक उड्डयन में आप जानते हैं Corona के चलते बहुत सारे इंटरनेशनल फ्लाइट कैंसिल हो गई, सस्पेंड हो गई, लेकिन फिर भी इमरजेंसी में एक दूसरे के सिटीजन्स को भेजने के लिए कुछ टेम्पररी फ़्लाइट अरेंजमेंट किया जाए, ऐसे अगर कोई हम agreement बनाए उसे कहते हैं Air Bubble agreement. भारत ने 25 से ज़्यादा देशों के साथ ये पहले से करके रखा है। लेटेस्ट एडिशन उसमें हुआ श्रीलंका। तो मतलब भले Corona के चलते अभी फ़्लाइट शायद रद्द हो गई हो, लेकिन ज़रूरत के हिसाब से इमरजेंसी में कुछ फ़्लाइट अरेंज करेंगे ताकि एक दूसरे के नागरिकों को घर वापसी में मदद मिले। और ऐसा तो काम सरकार पिछले साल से ही कर रही है, जिसको कहते हैं वंदे भारत मिशन, जहाँ पर ये नॉन रेसिडेंट इंडियंस, प्रवासी मजदूर वगैरह को हम दूसरे देशों से भारत में वापस लाने की कोशिश करते हैं। हालांकि अभी श्रीलंका के साथ agreement साइन हुआ तो मतलब क्योंकि पूरी अपनी पृथ्वी सूर्य के आसपास नहीं, श्रीलंका के लीडर गोटाबाया राजपक्षा के आसपास घूमती है, तो कल इस पर 5000 शब्दों की एक्सप्लेन सीरीज आए कि कैसे इससे भारत में घी दूध की नदियां बहने वाली है, तो हम पढ़ने नहीं बैठेंगे, ये सिर्फ एक लाइन का ही मुद्दा है। Air Bubble agreement क्या होता है वो हमने पढ़ लिया। उसी तरह ये चीन सरकार ने अलीबाबा ई कॉमर्स वेबसाइट और एंट एनबीएफसी कंपनी के मालिक जैक मा पर दो बिलियन डॉलर से ज़्यादा का जुर्माना लगाया है कि उन्होंने ई कॉमर्स में नियर मोनोपोली, एकाधिकार जैसी व्यवस्था की, जहां पर चीन में उनके अलावा और कोई कंपनियां थी नहीं ई कॉमर्स में, और उस डोमिनेंट पोजीशन का दुरुपयोग करते हुए उन्होंने सब व्यापारियों को कि आपने अपना प्रोडक्ट अलीबाबा पे लिस्ट करना होगा, दूसरी वेबसाइटों पे करोगे तो हम आपके साथ agreement कैंसिल कर देंगे वगैरह कुछ ऐसे आरोप के साथ चीन सरकार ने उस पर बड़ा सा जुर्माना लगाया। अपने लिए काम का है क्या भाई? हमें देखना चाहिए भारत में क्या हो रहा है कि जहाँ पर अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट वगैरह वो भी अपनी डोमिनेंट पोजीशन का इस्तेमाल करते हुए कुछ ई कॉमर्स सेक्टर में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे थे, लेकिन 2019 और 20 में सरकार में ऐसे ऐसे अलग अलग नियम बनाए कि जहाँ पर छोटे व्यापारी अपने प्रोडक्ट लिस्ट करें और ये लोग अपनी डोमिनेंट पोजीशन कैसे इस्तेमाल करते हुए उन्हें परेशान न करें, exclusive mobile sale, tie up वगैरह उस पर प्रतिबंध डाले गए। तो हमने उनको पढ़ना चाहिए, नहीं कि ये चीन में क्या चल रहा है। ये तो एक लाइन में खैर पता होना चाहिए कि ऐसा कुछ हुआ था। सऊदी कंपनी अरामको ने अपनी पाइपलाइन का कुछ शेयर होल्डिंग अमेरिकी कंपनी को बेचा, ये सब बिजनेस जी के अपने लिए खास काम का नहीं। अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के बीच इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर छः महीने तक कुछ सेक्टर में इतनी सब्सिडी या इतना टैक्स लगे नहीं लगे, ball by ball comment not important, सब कुछ बड़ी चीज़ निकल के आने दो। भारत का फॉरेक्स रिजर्व गिर गया, भाई वो गिरा बड़ा, वो पूरे साल का ट्रेंड Economic Survey से हमने एक बार में पढ़ना है, वो पिलर थ्री की विन ट्वेंटी वन सीरीज़ में हम देखेंगे। ये रोज़ की इधर कमेंट्री काम की नहीं। उसी तरह भारत में फ्यूल कंजम्पशन कम हो गया, तो भाई वो तो कॉमन सेंस की बात है Corona के चलते, इसकी भी बड़ी सी एक्सप्लेन सीरीज़ बनाई है, इतना काम का नहीं। माइक्रो फाइनेंस वालों की नुकसानी ज़्यादा बढ़ जाएगी क्योंकि Corona के बाद लोन वापस नहीं होंगे, भाई ये भी कॉमन सेंस की बात है, आगे बढ़ो। पेज सेवन एडवर्टाइजमेंट काम के नहीं। पेज एट वर्ल्ड न्यूज़ में यूनाइटेड अरब अमीरात UAE उन्होंने अनाउंस किया है कि हम दो एस्ट्रोनॉट को स्पेस में भेजेंगे, जिसमें एक महिला और एक पुरुष होगा। अब उनके नाम क्या है वो अपनी एग्ज़ाम के लिए काम के नहीं। हालाँकि गौर करने वाली बात यह है कि 2022 में भारत सरकार भी सोच रही है कि हम लोग तीन एस्ट्रोनॉट स्पेस में भेजेंगे, जिसे हम कह रहे हैं गगनयान मिशन। और उसके लिए वैसे हम चार लोगों को रशिया की मदद से ट्रेनिंग दिलवा रहे हैं, जिसमें चार में से तीन को भेजा जाएगा। लेकिन ये अलग अलग क्रिटिक्स का ये कहना है कि वो चार एस्ट्रोनॉट कौन है, उसमें कोई भी महिला नहीं है, ऐसा क्रिटिक्स का अनुमान है। क्योंकि इसरो ने जो भी उसके मिनिमम एलिजिबिलिटी कंडीशन डाली होगी कि वो कम से कम आर्मी या नेवी या एयरफोर्स का ये टेस्ट पायलट जिसको इतने सालों का अनुभव हो या इतने घंटे एयरक्राफ्ट चलाने का अनुभव है, वही आ सकता है। तो उस हिसाब से महिला कोई शॉर्टलिस्ट हो ही नहीं पाए। हालाँकि ये इसरो ने एक फ़ीमेल रोबोट बनाया जिसका नाम है व्योम मित्रा, जो कि शायद इनके साथ स्पेस पे जाएगा। तो मतलब अभी ये जितने भी अपने 133 करोड़ लोगों की आबादी होगी, उसमें कोई महिला तो नहीं मिल रही एस्ट्रोनॉट के रूप में, लेकिन अभी रोबोट से काम चला लेंगे। हाँ तो ये सब एग्जाम के लिए किधर काम का है भाई? सारे मुद्दे जोड़ना शुरू करो। वो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट थोड़े दिन पहले बना था कि पढ़ा था हमने कि कैसे मिनिस्टर वाली पोजीशन में कम महिलाएँ, हेल्थ एजुकेशन, लेबर पार्टिसिपेशन करते करते फिर जब बड़ा सा महिलाओं के बारे में निबंध लिखना हो तो स्पोर्ट्स में क्या सीन है, स्पेस, एयरक्राफ्ट, डिफेंस सर्विस वगैरह में क्या सीन है, धीरे धीरे आप मुद्दे जोड़ते जाएंगे and you will be able to write a good essay for the UPSC. हालांकि यूएई के शेख मखतूम ने ये सब डिसीजन लिया तो कुछ क्रिटिक्स ये भी बोल रहे कि वो भी कोई महिला सशक्तिकरण के नाम पे नहीं, लेकिन उनकी खुद की बेटी को उन्होंने बंदी बना के रखा है कि वो उसे कहीं बाहर जाना था या शादी करनी कुछ, तो उसका एक पैरेलल कैंपेन चल रहा है, तो वहाँ अपनी छवि को सुधारने के लिए वो ऐसा सब कर रहे हैं। कि वो सब हमारे लिए काम का नहीं। उसमें भी जेम्स बॉन्ड टाइप की एक पैरेलल स्ट्रीम चलती है कि कैसे उसकी बेटी भाग के कहीं जा रही थी और भारत के नेवी या उन्होंने उसे वापस यूएई सरकार को दे दिया, लेकिन again I repeat, James Bond type की चीज़ें काम की नहीं, आगे बढ़ो। पेज नाइन राशि भविष्य काम का नहीं। पेज टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन में अलग अलग कॉलम और लाइफस्टाइल टाइप की चीज़ें कोई hardcore exam point of view से कम ही दिखता है, लेकिन आप ये CSAT paper two reading comprehension improve करने के लिए कुछ इसमें से पढ़ें। तो ये था रविवार का न्यूज़पेपर, और बाकी सोमवार और मंगलवार को तैयार हो जाइए। सोमवार को Mrunal's Monday twenty M C Q की क्विज़। हालांकि अगर यही सीन चलता रहा कि एग्ज़ाम के लिए काम की कम ही चीज़ निकले तो भाई मुझे भी वांदे हो जाएंगे, कैसे मैं बीस बीस प्रश्नों की क्विज़ <laughs> हर हफ्ते बनाता रहूँ।